दोस्तों, आज का हमारा रूट वर्ड है Mania, जिसका मतलब होता है पागलपन या किसी एक चीज़ की धुन। यह ऐसी बीमारी है जिसमें व्यक्ति सिर्फ एक ही काम को करता रहता है लंबे समय तक और वो उसको लेकर भावनात्मक और उत्तेजित रहता है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम Mania से बने 10 वर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे। Hello Friends, मैं हूं रवि और आप देख रहे हैं हमारा चैनल zcos hindi. तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट का पहला वर्ड है Anglomania, जिसका मतलब होता है अंग्रेजी आचरण प्रेमी। ऐसा व्यक्ति जो इंग्लैंड या अंग्रेजी भाषा को सराहता है, उसके कल्चर की प्रशंसा करता है, उसे हम Anglomania बोलते हैं। अगला वर्ड है Agromania. इसका मतलब होता है एकांत प्रियता। ऐसा इंसान जो सब लोगों से दूर अकेला कहीं किसी अलग क्षेत्र में रहना चाहता है या रहने की इच्छा होती है, उसे हम Agromania बोलते हैं। अगला वर्ड है Ablutomania. इसका मतलब होता है नहाने का पागलपन। कोई भी व्यक्ति जो नहाने के प्रति जुनूनी होता है, जिसको बहुत इच्छा होती है, बहुत शौक होता है नहाने का, उसे हम Ablutomania बोलते हैं। पुस्तकों या किताबों का पागलपन। कोई व्यक्ति जिसको पुस्तकों को एकत्रित करने और रखने का उत्साह होता है, उसे हम Bibliomania बोलते हैं। दोस्तों, अगला वर्ड है डिप्सोमेनिया, यानी कि शराब पीने की लत। वह व्यक्ति जिसको शराब पीने की बहुत ज़्यादा आदत होती है, उसकी बहुत तीव्र इच्छा होती है शराब पीने की, उसको हम डिप्सोमेनिया बोलते हैं। दोस्तों, अगला वर्ड है क्लेप्टोमेनिया, यानी कि चोरी करने का पागलपन। कोई भी व्यक्ति जिसको चोरी करने की बहुत आदत है या हमेशा उसका ध्यान बस चोरी करने पर ही रहता है, उसे हम क्लेप्टोमेनिया बोलते हैं। दोस्तों, अगला वर्ड है मेलोमेनिया, जिसका मतलब होता है संगीत से बहुत ज़्यादा प्यार। सुबह शाम दिन रात तुम्हें बस एक ही चीज़ दिखती है, वो है संगीत। ऐसा व्यक्ति जो सिर्फ संगीत के पीछे इस तरह पागल होता है, जो हरदम संगीत सुनता रहता है, उसे हम मेलोमेनिया बोलते हैं। दोस्तों, अगला वर्ड है अर्गोमेनिया, जिसका मतलब होता है काम करने का पागलपन। एक ऐसा व्यक्ति जो व्यायाम को लेकर या अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता है, उसे सिर्फ और सिर्फ हमेशा अपना काम ही दिखता है, उसे हम एगोमेनिया बोलते हैं। एगोमेनिया में आर साइलेंट है तो हम इसमें are pronounce नहीं करते हैं, हम सिर्फ एगोमेनिया बोलते हैं। दोस्तों, अगला वर्ड है पायरोमेनिया, यानी कि आग लगाने का पागलपन। अक्सर आपने देखा होगा बच्चों को आग लगाने का शौक होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पायरोमेनिया। दोस्तों, इस लिस्ट का आखिरी वर्ड है मेगेलोमेनिया, जिसका मतलब होता है बड़ा बनने का जुनून या बड़ा बनने का जिस पर भूत सवार होता है। एक ऐसा व्यक्ति जो सत्ता के लिए, शक्तिशाली बनने के लिए या सर्वशक्तिमान बनने की इच्छा रखता है, उसको हम मेगेलोमेनिया बोलते हैं।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने फैमिली मेम्बर्स और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी ये 10 इंपॉर्टेंट वर्ड्स को सीख सकें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तब तक के लिए thanks for watching.